नमस्कार, divyang news special channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज एक महत्वपूर्ण खबर के साथ उपस्थित हुआ हूँ। पिछली बार वीकली न्यूज़ संबंधित वीडियो नहीं बना पाया था और आज भी खबर खास थी, इसलिए आना पड़ा। सुप्रीम कोर्ट में एक जनहित याचिका दिव्यांग संबंधित जो चार प्रतिशत आरक्षण है उसको लेकर ये याचिका दायर की गई है और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार, राज्य सरकार, केंद्र शासित प्रदेशों और राज्य के उच्च न्यायालयों को नोटिस जारी करके जवाब मांगा है। यह याचिका दो दिव्यांगों की तरफ से दायर की गई है। नोएडा के रहने वाले रेंगा रामानुजम और बेंगलोर के रहने वाले सुमैया खान की तरफ से दायर की गई है। जनहित याचिका प्रधान न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ साहब की अध्यक्षता वाली तीन जजों की बेंच के समक्ष लगाई गई है, जिनमें जी बी पारदीवाला, न्यायाधीश मनोज मिश्रा और डी वाई साहब स्वयं इसमें हैं। दलील सुनने के बाद राज्य सरकारों, केंद्र शासित प्रदेश, केंद्र शासित प्रदेश की जो सरकार है और राज्य के उच्च न्यायालय और केंद्र सरकार, इनसे जवाब मांगा गया है। दिव्यांगों की तरफ से संजय पारिख, उन्होंने दलील रखी। दलील सुनने के बाद नोटिस जारी किया गया है और दलील में कहा गया है कि दिव्यांगों को न्यायिक सेवाओं में जो चार प्रतिशत आरक्षण की व्यवस्था है उसमें गड़बड़ी है और सुधार करना चाहिए ताकि चार प्रतिशत आरक्षण दिव्यांगों को न्यायिक अधिकारी संबंधित जो है सर्विस है उसमें मिल सके। इसमें आरपीडब्ल्यूडी एक्ट 2016 के सेक्शन 33, 34 का भी जिक्र किया गया है। सेक्शन 34 उच्च पदों के लिए रास्ता कह सकते हैं कि तैयार करता है, रास्ता प्रदान करता है, उसका जिक्र इसमें किया है। साथ ही यूएनसीआरपीडी जो संयुक्त राष्ट्र संघ की संधि थी 2006 वाली, उसका भी जिक्र किया गया है कि ये संधि जो है भारत में दिव्यांग संबंधित कानून है उस पर प्रभाव डालती है, तो उसका भी जिक्र इसमें एडवोकेट संजय पारेख ने अपनी दलील में रखा।
इसके अलावा एक बात और महत्वपूर्ण है कि 2018 में भी एक याचिका लगी थी और उस याचिका में जो फैसला सुरक्षित रखा और बाद में सुनाया गया था, उसमें 50 परसेंट दृष्टिबाधित यानी जिनकी विजन 50 परसेंट है, उन्हें न्यायाधीशों के पदों तक पहुँचने की अनुमति की बात की गई थी। ये 2018 का मामला था। तो गड़बड़ वहाँ से भी है, केवल ऐसा नहीं है कि उच्च न्यायालयों में या जो जिला अदालत है उनमें ये गड़बड़ है। अभी जो जनहित याचिका लगी है वो जिला अदालतों में जो न्यायिक अधिकारी हैं उनको लेकर लगी है, उनकी भर्ती में जो गड़बड़ी देखने को मिल रही है दिव्यांग संबंधित। कुछ दिन पहले एमपी का एक मामला काफ़ी सुर्खियों में रहा, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने स्वतः संज्ञान लिया था। दृष्टिबाधितों को न्यायिक सेवाओं से वंचित किया जा रहा था, परीक्षा से वंचित किया जा रहा था और उसके बाद में सुप्रीम कोर्ट ने स्वतः इस पर संज्ञान लिया, नोटिस जारी किया और उसके बाद मध्य प्रदेश में दृष्टिबाधितों को परीक्षाओं में बैठने की अनुमति मिली। तो गड़बड़ी इसमें अभी नहीं है, बहुत पहले से है न्यायिक सेवाओं में और सुप्रीम कोर्ट में जो मामला चला और उसके बाद में फैसला आया, वहाँ भी गड़बड़ी है कि 50 परसेंट उसमें दलील ये दी गई थी कि 50 परसेंट विजन होना इसलिए ज़रूरी है कि स्वयं जो एडवोकेट सॉरी न्यायाधीश है वो जजमेंट पढ़ सके, वो दस्तावेजों की जांच स्वयं कर सके, दूसरे से नहीं करवा के। ये इसमें रखा गया था और अगर ऐसा होता है तो ये साफ तौर पर भेदभाव है, इसमें कोई संदेह नहीं है कि लो विजन को न्यायिक पदों तक पहुंचाया जाए और उसके बाद जो सौ फीसदी दृष्टिबाधित है या उनकी विजन कम है उनको उससे वंचित किया जाए। इसके अतिरिक्त मैं दो उदाहरण यहाँ पर रखना चाहूँगा। हालांकि एक तो उनमें लो विजन है जो मेक्सिकन सिटी के मुख्य न्यायाधीश हैं, उनको विजन है, अब कितना है ये मुझे जानकारी नहीं है, लेकिन पाकिस्तान में न्यायाधीश सलीम जो कि शायद मुख्य न्यायाधीश बने हैं किसी अदालत के, वो टोटली ब्लाइंड हैं और वो इस पद तक पहुँचे। हालांकि पाकिस्तान में भी आसान नहीं है पहुंचना, लेकिन न्यायिक लड़ाई लड़के वो वहाँ पर न्यायाधीश के पद तक पहुँचे। भारत में अभी भी स्थिति क्लियर नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस जारी किए हैं, इससे पहले भी मामले चलते रहे, लेकिन चार प्रतिशत आरक्षण को लेकर बहुत बड़ी समस्या है और केवल इसी डिपार्टमेंट में नहीं, हर डिपार्टमेंट में है। न्यायिक सेवाओं का मामला अभी आया, लेकिन इससे पहले जो दूसरे विभाग है उनमें चलता रहा है। चाहे हम एजुकेशन की बात करें, क्योंकि एजुकेशन डिपार्टमेंट एक ऐसा है जिसमें देश के अंदर सर्वाधिक ब्लाइंड जॉब में है और दूसरे दिव्यांग भी हैं। सेकंड नंबर पर आपका बैंकिंग सेक्टर आता है जिसमें दिव्यांग हैं, दृष्टिबाधित, और उसके बाद आपके रेलवे आता है, फिर दूसरे डिपार्टमेंट आते हैं। तो इन सभी में है। हम एजुकेशन डिपार्टमेंट की भी बात करें तो वहाँ पर भी उच्च पदों के दृष्टि से दिव्यांगों की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है, खासकर दृष्टिबाधितों की समस्या ज़्यादा है। राजस्थान में मेरी जानकारी में बहुत पहले एक ब्लॉक शिक्षा अधिकारी थे और पूरे राजस्थान में शायद इकलौते ब्लॉक शिक्षा अधिकारी वो बने। उसके बाद में हालांकि उस पद की जगह सीबीओ की पोस्ट यहाँ पर प्रमोशन के द्वारा भरी जाने लगी, सीबीओ, एसीबीओ। तो इस पद पर अभी भी आ, कोई नहीं है राजस्थान में तो। और इसके अतिरिक्त फिर एडीओ, डीओ ये जो होते हैं उच्च, इनसे संबंधित उच्च पद हैं, उन पर भी कोई ब्लाइंड अभी तक राजस्थान में नहीं है। और आने वाले समय में भी चार प्रतिशत रिजर्वेशन के हिसाब से जो टोटल है आ, सीट मिलेंगे, इस पर बहुत बड़े संदेह है अभी भी। और ख़ासकर जो एक प्रतिशत में दृष्टिबाधित हैं उनको लेकर तो डाउट मुझे बहुत ज़्यादा है कि आसानी से ब्लाइंड उन पदों पर पहुंच पाएंगे। इसमें सरकार भी नहीं चाहती, डिपार्टमेंट भी नहीं चाहता। तो इस तरह का भेदभाव कोई पहली बार नहीं है, लेकिन ये मामला सुप्रीम कोर्ट में जनहित याचिका के रूप में पहुंचा है और केवल न्यायिक सेवाओं पर ही नहीं, दूसरे जो सर्विस है उन पर भी इसका असर दिखाई देगा। चार प्रतिशत आरक्षण का जो मामला है, आगे इस पर कार्रवाई होती है, मामला आगे तक जाता है तो निश्चित रूप से इसका असर बाकी सेवाओं में जो आरक्षण रिजर्वेशन मिलता है चार प्रतिशत, उस पर दिखाई देगा। अभी नोटिस जारी किए हैं, जवाब मांगा है। क्या जवाब राज्य सरकार, केंद्र शासित प्रदेश और केंद्र सरकार उच्च न्यायालयों की तरफ से दिया जाता है। लेकिन न्यायिक सेवाओं को लेकर स्थिति बिल्कुल भी सरकार की तरफ से और न्यायालयों की तरफ से स्पष्ट नहीं है। और ये मामला अभी जब जिला अदालत जिला न्यायालयों के लिए आया, उसके बाद में सुर्खियों में ये चला और बाद में सुप्रीम कोर्ट ने इस पर संज्ञान लिया। और सुप्रीम कोर्ट में ये मामला गया। उसके अतिरिक्त एक और बात यहाँ मैं बताना चाहूँगा। डीवाई चंद्रचूड़ साहब जब से मुख्य न्यायाधीश बने हैं, उन्होंने लगातार दिव्यांग संबंधित मामलों की हियरिंग की है, कई फैसले भी सुनाए हैं और ख़ासकर एक्सेसिबिलिटी को लेकर जो न्यायालयों में स्थिति है उस पर उनका विजन बिल्कुल क्लियर है और काफ़ी काम उन्होंने करवाए हैं। आदेश जारी कर कर के न्यायालयों को भी उन्होंने आदेश जारी किए कि एक्सेसिबिलिटी मिलनी चाहिए दिव्यांगों को और सर्विस में खासकर जो दिव्यांग वकील हैं उनके जो है सुविधाओं को, को भी उन्होंने ध्यान में रखा है। अब इसके कई कारण हैं, खासकर जो राहुल बजाज हैं जिनका जिक्र मैंने पहले भी किया, और डीवाई साहब उनकी काफ़ी प्रशंसा करते हैं, कई बार उनका जिक्र किया उनके कार्यों को लेकर और उससे वो बहुत प्रभावित हैं मुख्य न्यायाधीश, क्योंकि राहुल बजाज उनके क्लर्क हैं, काम कर रहे हैं उनके लिए, तो उनको उन्होंने देखा है और उनकी क्षमताओं से वाकिफ़ हैं, इसीलिए वो विशेष ध्यान इस मामलों को लेकर देते हैं। इसके अतिरिक्त दो जो दिव्यांग बच्ची हैं उनको भी उन्होंने अडॉप्ट किया है और उन्होंने विकलांगता को बहुत करीब से आ, कह सकते हैं देखा है और विकलांगों की जो क्षमता है, दृष्टिबाधितों की क्षमता है, उसको उन्होंने पहचाना है। तो उनके आने के बाद में लगातार दिव्यांग संबंधित जो मामले हैं पेंडिंग हैं या फिर याचिका के रूप में दायर किए गए हैं, उन पर काफ़ी ध्यान मुख्य न्यायाधीश की तरफ से और जो दूसरे न्यायाधीश हैं उनकी तरफ से दिया गया है, चाहे न्यायाधीश कौल हो या फिर मनोज मिश्रा हो, इसके अतिरिक्त एम प्रतिभा सिंह हो, इनके पास कई मामले गए हैं।
सर्वोच्च न्यायालय और जो उच्च न्यायालय हैं कई अदालत तो समय समय पर अहम फैसले सुना चुकी हैं। खासकर जैसे दिल्ली का उच्च न्यायालय है या फिर मुंबई, मद्रास, इनके मामले तो ज़्यादातर दिव्यांग संबंधित डिसीज़न आते रहे हैं तो इनकी तो काफ़ी चर्चाएँ होती है। खैर अब देखना है कि आगे इस पर क्या कुछ होता है, लेकिन एक बहुत ही अहम मुद्दा है चार प्रतिशत रिजर्वेशन को लेकर, जिसके साथ साफ़ तौर पर भेदभाव किया जाता है और दिव्यांगों को चार प्रतिशत रिजर्वेशन से वंचित किया जाता है, हर डिपार्टमेंट में किया जाता है, जो कि नहीं होना चाहिए। खासकर प्रमोशन को लेकर तो इस स्थिति बहुत ख़राब है और सरकार मुझे नहीं लगती कि वो चाहती है कि दिव्यांग उच्च पदों तक पहुँचे। खासकर दृष्टिबाधितों के लिए तो सरकार एकदम चाहे राज्यों की सरकार हो, केंद्र शासित प्रदेशों की सरकार हो या केंद्र सरकार सभी की स्थिति मानसिकता एक जैसी मुझे तो लगती है। Thank you.